ओम शांति। आज 24 जून 2022 है। आज का दिन मातेश्वरी जगदम्बा प्यारी मीठी मम्मा की स्मृति दिवस है। और जिस तरह मम्मा स्वयं निमित्त और निर्माण बने, उसी तरह हमको भी बनना है। तो आज के Slogan में भी इस बात को स्पष्ट किया गया है कि सच्चे सेवाधारी किसको कहा जाएगा। जिस तरह मम्मा सच्चे सेवाधारी बने, हमें भी सच्चे सेवाधारी बनना है। आइए सुनते हैं आज का Slogan. सच्चे सेवाधारी वह है जो निमित्त और निर्माण है। निमित्त और निर्माण, ये दोनों ही गुण या कहो विशेषता, ये दोनों ही साथ साथ चलते हैं। जो निमित्त बनते हैं वही निर्माण का गुण उसके अंदर ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। निर्माणता माना ईगोलेस, कोई अभिमान नहीं, स्वयं सेल्फ रेस्पेक्ट में रह करके दूसरों को रेस्पेक्ट देने वाले, इसी को ही निर्माणता का गुण कहा जाता है। तो ऐसे निर्माणता का गुण जो है वो सेवाधारी, सच्चे सेवाधारी के अंदर दिखाई देती है। ऐसे निर्माणता के गुण बनने के लिए, अपने अंदर लाने के लिए सबसे पहले हमें निमित्त भाव अपने अंदर लाना होगा, निमित्त बन करके सेवा करना होगा। तो निमित्त का अर्थ क्या है? निमित्त को इंग्लिश में इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। इंस्ट्रूमेंट हम सभी जानते हैं क्या होता है, जिसके द्वारा हम हर कार्य को करके उस कार्य को सहज बनाते हैं, उसको इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। आइए हम आपको एक बहुत सुंदर से एग्जाम्पल के द्वारा निमित्त क्या है इसको स्पष्ट करते हैं। हम सब ने म्यूज़िक कंसर्ट तो सुना होगा और देखा होगा। तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं और उसको बजाने वाले म्यूज़िशियन भी होते हैं। जब एक म्यूज़िशियन अपने म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट को बजाता है तो उस इंस्ट्रूमेंट में से वो अपने कला को दिखा पाता है। अलग-अलग रीति से स्वर निकलते हैं और उस स्वर के ज़रिए जो ऑडियंस बैठे हुए हैं उनके मन के भावों को बदल सकते हैं। कभी खुशी में बदल सकते हैं मन के भावों को, तो कभी गमगीन बना सकते हैं, तो कभी उमंग उत्साह में ला सकते हैं। तो ऐसी कला को देख करके ऑडियंस बहुत खुश होते हैं, ताली बजाते हैं। तो ताली किसके लिए बजाते हैं? क्या इंस्ट्रूमेंट के लिए बजाया या उस म्यूजिशियन के लिए बजाया? बजाया है तो उस म्यूजिशियन के लिए।
यदि उस इंस्ट्रूमेंट को अंदर में ये नाराज़गी आ गई कि ताली मेरे लिए नहीं बजाई, म्यूजिशियन के लिए बजाई है, तो वो उसको निमित्त भाव नहीं कहा जाएगा। इंस्ट्रूमेंट अपने आप को म्यूजिशियन के हवाले कर देते हैं, अपने आप को परफेक्ट बनाते हैं ताकि उस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा म्यूजिशियन परफेक्ट म्यूज़िक या मेलोडी या स्वर निकाल सके। तो इसी तरह से हमें भी अपने आप को परफेक्ट ऐसे बनाने हैं जो बाबा, जो सुप्रीम म्यूजिशियन है, हमारे द्वारा जो अलग-अलग म्यूज़िक है, सेवा है, वो कर सके। इसको ही निमित्त भाव कहा जाता है। यदि मेरे अंदर ईगो आ गया कि मैंने ही ये म्यूज़िक बजाया है या मैंने ही ये सेवा किया है, उसको निमित्त भाव नहीं कहेंगे। जो लोग अप्रिशिएट करते हैं वो मेरा अप्रिशिएशन नहीं है, लेकिन परमात्मा का अप्रिसिएशन है। तो इसी भावना को हम अपने मन में धारण करें, निमित्त और निर्माण भाव, यही सच्चे सेवाधारी की निशानी है। तो आइए हम सच्चे सेवाधारी बने। ओम शांति।